हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि देख सकते हैं, न्यू जो आया है youth publication का ग्यारह हज़ार छः सौ चालीस प्लस का youth publication का जीके, तो इसका अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, सौ क्वेश्चन डेली प्रैक्टिस करा रहे हैं, तो अगर प्लेलिस्ट बना हुआ, अगर इतिहास भूगोल तीन चैप्टर का करा चुके, पाँच पाँच सौ क्वेश्चन करा चुके हैं। इसका जो अभी हम करा रहे हैं ये करा रहे पॉलिटी का, इसका भी पाँच सौ क्वेश्चन कराएगा। उसके बाद फिर से आपको फिर क्वेश्चन टोटल आपको बुक खत्म कर देंगे। और साथ ही साथ साइंस का भी क्वेश्चन करा रहे पंचानवे सौ पचासी का। अगर आप लोग नहीं देखे जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट बना हुआ साइंस का पंचानवे सौ पचासी का और ग्यारह हज़ार छः सौ चालीस जीके का, दोनों का साइंस और जीके का डेली आपको एक एक वीडियो सौ सौ क्वेश्चन का डेली प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो जल्दी से आप लाइक जरूर करिएगा, इस चैनल पर अगर नए हैं तो लाइक जरूर, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे होगा नोटिफिकेशन आपको अगर वीडियो डालेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन आपको पहुंच सकेगा। तो जैसे कि देख सकते हैं इसको ये न्यू बुक है। जैसे कि देख सकते हैं आज जो होगा एक सौ एक से शुरू होगा, क्योंकि एक सौ तक क्वेश्चन कल करा चुके हैं। इसका अगर पार्ट वन अगर नहीं देखा जाकर प्लेलिस्ट बना हुआ है जीके ग्यारह हज़ार छः सौ चालीस का और साइंस का भी प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाकर आप देख सकते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं क्वेश्चन में कहा गया एक सौ एक में संविधान की निम्न अनुच्छेद में से कौन सा हमें समानता का अधिकार देता है? बताइए एक सौ एक में आंसर क्या एक सौ एक का हो जाएगा? एक सौ एक का बी हो जाएगा। अनुच्छेद चौदह से अठारह में कहा गया समानता का अधिकार संविधान निम्न अनुच्छेद में कौन से समानता का अधिकार देता है? अनुच्छेद ऑप्शन बी इसका चौदह से अठारह। उसके बाद देखिए एक सौ दो नंबर क्वेश्चन, एक सौ दो में देखिए कहा गया भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में इनमें से किस पर जोर दिया गया? बताइए। एक सौ दो का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ दो का ए हो जाएगा, अस्पृश्यता की प्रथा के उन्मूलन पर, अस्पृश्यता की प्रथा के उन्मूलन पर, ऑप्शन ए इसका एक सौ दो का ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन, एक सौ तीन में कहा गया निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में समानता की अवधारणा को परिभाषित किया गया? बताइए एक सौ तीन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ तीन का बी हो जाएगा, अनुच्छेद चौदह में कहा गया। उसके बाद देखिए एक सौ चार नंबर क्वेश्चन, एक सौ चार में कहा गया अक्टूबर दो हज़ार बीस तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? बताइए। एक सौ चार का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चार का बी हो जाएगा चार सौ अड़तालीस। कितने अनुच्छेद हैं? चार सौ अड़तालीस, दो हज़ार बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक प्राप्त जानकारी के अनुसार कितना? चार सौ अड़तालीस, ऑप्शन बी एक सौ चार का बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन, एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन ये कहा गया एक सौ पंद्रह कहा गया भारतीय संविधान के प्रारंभ के समय इन इसे डैश अध्यायों में विभाजित किया गया था। कितने अध्याय में विभाजित किया गया ये बताइए। एक सौ पाँच का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पाँच का सी हो जाएगा, बाईस अध्यायों में विभाजित किया गया, इसका बाईस आंसर हो जाएगा एक सौ पाँच का सी। उसके बाद देखिए छब्बीस, एक सौ छः नंबर क्वेश्चन, एक सौ छः में कहा गया भारत के संविधान को लागू होने के समय इनमें से मूलतः कुल कितने अनुच्छेद थे? बताइए। एक सौ छह का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ छह का डी हो जाएगा, तीन सौ पंचानवे। तो कहा गया भारत के संविधान में लागू होने के समय मूलतः कुल कितने अनुच्छेद थे? तो तीन सौ पंचानवे, ऑप्शन डी इसका हो जाएगा एक सौ छह का। उसके बाद एक सौ सात नंबर क्वेश्चन, एक सौ सात में कहा गया भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा से संबंधित है? बताइए एक सौ सात का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सात का ए हो जाएगा, अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद उनतीस, ऑप्शन हो जाएगा ए एक सौ सात का। उसके बाद देखिए एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ आठ में कहा गया भारतीय संविधान अनुच्छेद उनतीस निम्नलिखित में से कौन से अधिकार प्रदान करता है? बताइए। एक सौ आठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ आठ का सी हो जाएगा, अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा, अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा, एक सौ आठ का सी हो जाएगा। उसके बाद एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ नौ में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह निर्दिष्ट किया गया कि राज्य ग्राम पंचायतों का गठन करने के लिए कदम उठाएगा? बताइए किस अनुच्छेद में कहा गया? एक सौ नौ का, एक सौ नौ का ए कहा गया, अनुच्छेद चालीस में कहा गया, अनुच्छेद चालीस, एक सौ नौ का ए आंसर। उसके बाद देखिए एक सौ दस नंबर क्वेश्चन, एक सौ दस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ दस में कहा गया भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपाधियों के अंत को सुनिश्चित करता है? बताइए एक सौ दस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ दस का डी हो जाएगा, अनुच्छेद अठारह, अनुच्छेद अठारह, ऑप्शन डी इसका हो जाएगा एक सौ दस का। उसके बाद एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ ग्यारह में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायतों और स्थानीय निकाय शासन से संबंधित प्रावधान शामिल है? बताइए किसमें है? एक सौ ग्यारह का बताइए आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ ग्यारह का डी हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में कहा गया, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में एक सौ ग्यारह का डी। उसके बाद देखिए एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन, 112 में कहा गया संविधान के इनमें से किस अनुच्छेद में केंद्रीय बजट, बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में संदर्भित किया गया? बताइए 112 का आंसर क्या हो जाएगा? 112 का सी हो जाएगा। अनुच्छेद 112 में किसमें कहा गया? अनुच्छेद 112 में। 112 का सी आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए 113 नंबर क्वेश्चन, 113 में देखिए कहा गया निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति के आदेश द्वारा एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जा सकता है? बताइए 113 का आंसर क्या हो जाएगा? 113 का ए हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, एक सौ तेरह का ए हो जाएगा। उसके बाद 114 नंबर क्वेश्चन देखिए, 114 में कहा गया वित्तीय आपातकाल संबंधी प्रावधानों का उल्लेख भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में है? बताइए 114 का आंसर क्या हो जाएगा? 114 का सी हो जाएगा, अनुच्छेद 360, अनुच्छेद 360, 114 का सी आंसर हो जाएगा। उसके बाद 115 नंबर क्वेश्चन देखिए, 115 में कहा गया भारतीय संविधान अनुच्छेद 368 डैश से संबंधित है। बताइए किससे संबंधित है? 115 का आंसर क्या हो जाएगा? 115 का, 115 का बी हो जाएगा, संविधान के संशोधन, संविधान संशोधन, ऑप्शन बी हो जाएगा 115 का। उसके बाद 116 नंबर क्वेश्चन देखिए, 116 में कहा गया भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का भाग एक्स एक्स संविधान और उसकी प्रक्रिया में संशोधन करने के संसद की शक्तियों को संबोधित करता है। तो इसमें कहा गया क्वेश्चन 116 में कहा गया, ये देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पहले पढ़ लीजिए क्या कहा गया। कहा गया भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का भाग एक्स एक्स संविधान और उसकी प्रक्रिया में संशोधन करने के लिए सांसद शक्तियों को संबोधित करता है। तो बताइए किस अनुच्छेद में, बताइए इसका 16 का क्या है, इसका ऑप्शन देखिए 16 का, 16 का ऑप्शन देखिए, चार ऑप्शन दिया गया, क्या आ जाएगा 16 का, 116 का, 116 का बी अनुच्छेद 368, अनुच्छेद 368 इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा 316 का। उसके बाद 17 नंबर क्वेश्चन 117 देखिए, 117 में कहा गया अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत के संविधान में कितने भाग हैं? बताइए कितने भाग हैं, बताइए। 117 का आंसर क्या हो जाएगा? 117 का, 117 का ए हो जाएगा 25। कितने हैं? 25। अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारत में के संविधान में कितने भाग हैं? 25। ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद एक सौ अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, 118 में कहा गया निम्नलिखित में निम्नलिखित भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में से कौन से अनुच्छेद में राज्यों के विधान परिषदों को गठन के लिए प्रावधान किया गया? बताइए किस अनुच्छेद में कहा गया? 118 का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? 118 का बी हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, एक सौ अठारह का बी। उसके 119 नंबर क्वेश्चन देखिए, 119 में देखिए कहा गया संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत का उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकारों के प्रवर्तक प्रबंधक के लिए रिट जारी कर सकता है? बताइए किस संविधान में कहा गया? बताइए किस संविधान का अनु, किस अनुच्छेद में कहा गया ये बताइए। कहा गया संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत का उच्चतम न्यायालय मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट जारी कर सकता है, किस अनुच्छेद में बताइए। 119 का, 119 का ए है, अनुच्छेद 32। किस अनुच्छेद में? 32 में कहा गया, अनुच्छेद 32, ऑप्शन ए 119 का ए। 120 नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए 120 में कहा गया निम्नलिखित में से किस राज्य को भारतीय संविधान के भाग एक्स एक्स आई जिसमें अनुच्छेद 371 शामिल है, जिसमें कुछ राज्यों को अस्थायी परिवर्ती और विशिष्ट स्थिति प्रदान करके संबंधी प्रावधान किए गए तहत विशेष दर्जा प्राप्त नहीं किया गया था? बताइए कौन सा राज्य है, बताइए। 120 का, 120 का बताइए आंसर क्या हो जाएगा? 120 का हो जाएगा डी, हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश 120 का डी हो जाएगा। उसके बाद देखिए 121 नंबर क्वेश्चन, 121 तक कहा गया, 121 में कहा गया भारतीय संविधान की दूसरी अनुसूची इनमें से किससे संबंधित है, संबंधित है? बताइए 121 का आंसर क्या हो जाएगा? 121 का, 121 का बी हो जाएगा, राष्ट्रपति, राज्यपालों, मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन। तो कहा गया भारतीय संविधान दूसरी अनुसूची इनमें से किससे संबंधित है? तो ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, राष्ट्रपति, राज्यपालों के मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन। इसका ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा 121 का। 122 नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ बाईस में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में सांसद के विषाती काल के दौरान राष्ट्रपति को अध्यादेश लगाने की शक्ति प्रदान की गई? बताइए किस अनुच्छेद में कहा गया? एक सौ बाईस का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? एक सौ बाईस का डी हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ तेईस, अनुच्छेद एक सौ तेईस, एक सौ बाईस का डी नंबर आंसर। उसके बाद एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तेईस में कहा गया निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है? बताइए किस अनुच्छेद में कहा गया? एक सौ तेईस का, एक सौ तेईस का सी हो जाएगा, अनुच्छेद तेईस में कहा गया। किसमें? अनुच्छेद तेईस में, एक सौ तेईस का सी आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौबीस में देखिए कहा गया भारतीय संविधान में अनुच्छेद पैंतीस ए किस वर्ष जोड़ा गया था? बताइए किस वर्ष जोड़ा गया था? एक सौ चौबीस आंसर बताइए क्या हो जाएगा? एक सौ चौबीस का बी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौवन में जोड़ा गया। कब? उन्नीस सौ चौवन में जोड़ा गया पैंतीस ए को। एक सौ पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पच्चीस देखिए एक सौ पच्चीस में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सार्वजनिक नियोजन के मामलों में अवसरों की समानता की गारंटी प्रदान की गई? बताइए किस अनुच्छेद में की गई? बताइए एक सौ पच्चीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पच्चीस का ए हो जाएगा, अनुच्छेद सोलह में कहा गया, अनुच्छेद सोलह, एक सौ पच्चीस का ए हो जाएगा। उसके बाद एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ छब्बीस में कहा गया भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सार्वजनिक रोजगार में समान अवसर का अधिकार प्रदान करता है? बताइए एक सौ छब्बीस का किस अनुच्छेद में कहा गया? बताइए एक सौ छब्बीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ छब्बीस का डी हो जाएगा, अनुच्छेद सोलह में कहा गया, अनुच्छेद सोलह में कहा गया। उसके बाद देखिए एक सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, एक सौ सत्ताईस में कहा गया भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण की गारंटी देता है? बताइए कौन सा अनुच्छेद में कहा गया? एक सौ सत्ताईस का, एक सौ सत्ताईस का क्या हो जाएगा? एक सौ सत्ताईस का सी हो जाएगा, अनुच्छेद उन्नीस में, अनुच्छेद उन्नीस, एक सौ सत्ताईस का सी। उसके बाद एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अट्ठाईस में कहा गया भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संसद के दोनों सदन की संयुक्त बैठक से संबंधित प्रावधान किया गया? बताइए किस अनुच्छेद में कहा गया? एक सौ अट्ठाईस का बताइए आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अट्ठाईस का, एक सौ अट्ठाईस का ए हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ आठ में कहा गया, अनुच्छेद एक सौ आठ का इसका हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस का ए हो जाएगा इसका आंसर। उसके बाद एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनतीस में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुसूची में राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों और उनके अधिक्षेत्रों की सूची शामिल है? बताइए एक सौ उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनतीस का सी हो जाएगा, पहली क्या है? पहली, इसका एक सौ उनतीस का सी आंसर। उसके बाद देखिए एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तीस में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति किसी राज्य की संवैधानिक प्रणाली के विफल होने की दशा में उस राज्य शासन संभाल सकता है? तो बताइए किस अनुच्छेद में कहा गया, किस अनुच्छेद में है बताइए। एक सौ तीस का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? एक सौ तीस का, एक सौ तीस का बी है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, एक सौ तीस का बी आंसर। उसके बाद एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए एक सौ इकतीस में कहा गया अनुच्छेद तीन सौ छत्तीस में कुछ सेवाओं के लिए किस समुदाय को विशेष प्रावधान मिलता है? बताइए किस समुदाय में अनुच्छेद तीन सौ छत्तीस के अनुसार मिलता है? बताइए एक सौ इकतीस का आंसर, एक सौ इकतीस का डी हो जाएगा, एंग्लो इंडिया इंडियन समुदाय, तो हो जाएगा एक सौ इकतीस का डी आंसर। उसके बाद एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए एक सौ बत्तीस में कहा गया जीवन एक व्यक्तिगत स्वतंत्रता स्वतंत्रता के संरक्षण को भारत के संविधान के डैश अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल किया गया। तो किस अनुच्छेद में शामिल किया गया बताइए। एक सौ बत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बत्तीस का ए हो जाएगा, अनुच्छेद इक्कीस, एक सौ बत्तीस का ए आंसर। उसके बाद एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तैंतीस में कहा गया संविधान के किस अनुच्छेद अठहत्तर में निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया गया? बताइए। एक सौ तैंतीस का, एक सौ तैंतीस का आंसर हो जाएगा डी, प्रधानमंत्री को अवगत करवाने के कर्तव्य से संबंधित इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा एक सौ तैंतीस का। उसके बाद एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए एक सौ चौंतीस में कहा गया भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग के अंतर्गत अनुच्छेद 36 से इक्यावन सूचीबद्ध किए गए? बताइए एक सौ चौंतीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चौंतीस का, एक सौ चौंतीस का डी हो जाएगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, एक सौ चौंतीस का डी। उसके बाद देखिए एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पैंतीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है? बताइए एक सौ पैंतीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पैंतीस का ए हो जाएगा, अनुच्छेद छियासठ, अनुच्छेद छियासठ। उसके बाद देखिए एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ छत्तीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मानव के यातायात एवं बलात् बलात्सम के रोकथाम से संबंधित है? बताइए एक सौ छत्तीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ छत्तीस का, एक सौ छत्तीस का डी हो जाएगा, अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद तेईस। उसके बाद देखिए एक सौ अड़तीस नंबर को, एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ सैंतीस, एक सौ सैंतीस में कहा गया भारतीय संघ की आधिकारिक भाषाओं का उल्लेख भारत के संविधान किस अनुसूची में किया गया? बताइए एक सौ सैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सैंतीस का, एक सौ सैंतीस का बी हो जाएगा, एक सौ सैंतीस का बी आठवीं, क्या हो जाएगा? आठवीं सूची। उसके बाद देखिए एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ अड़तीस में कहा गया भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची निम्नलिखित में से किसके बारे में है? बताइए एक सौ अड़तीस का, एक सौ अड़तीस का ए हो जाएगा, दल बदल विरोधी, क्या हो जाएगा? दल बदल विरोधी। उसके बाद एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनचालीस में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है? तो बताइए किस अनुच्छेद के अनुसार? एक सौ उनचालीस का, एक सौ उनचालीस का बी हो जाएगा, अनुच्छेद उन्नीस ए, अनुच्छेद उन्नीस एक में कहा गया। उसके बाद देखिए एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन, एक सौ चालीस में कहा गया भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस अनुच्छेद में यह उल्लेख है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा? मुख्यमंत्री जो है राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा, किस अनुच्छेद में है? बताइए एक सौ चालीस का आंसर, एक सौ चालीस का सी हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ चौसठ, अनुच्छेद एक सौ चौसठ। उसके बाद एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ इकतालीस, एक सौ इकतालीस में कहा गया, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान की छठवीं अनुसूची का पालन नहीं करता है जो जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है? बताइए एक सौ इकतालीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इकतालीस का, एक सौ इकतालीस का बी हो जाएगा नागालैंड। क्या हो जाएगा? नागालैंड। एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ बयालीस देखिए, एक सौ बयालीस में कहा गया भारत का संविधान लोकसभा के आकार को समीत, सीमित सीमांकन करता है, जिसके तहत डैश निर्वाचित, निर्वाचित सदस्य तथा डैश सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामांकित किया जाता है। बताइए इसका आंसर एक सौ बयालीस का क्या हो जाएगा? एक सौ बयालीस का, एक सौ बयालीस का ए हो जाएगा पाँच सौ पचास और दो, पाँच सौ पचास निर्वाचित सदस्य तथा डैश कौन सदस्य दो है एंग्लो इंडियन समुदाय का प्रतिनिधित्व करता है। कितना निर्वाचित सदस्य है? पाँच सौ पचास। और सदस्य जो एंग्लो इंडिया समुदाय का प्रतिनिधित्व करता है कितना? दो। एक हो जाएगा एक सौ बयालीस का ए हो जाएगा। उसके बाद एक सौ तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तैंतालीस में कहा गया हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि सदन में वोटों को सम, सम, समतुलता की स्थिति में स्पीकर के पास अंतिम कास्टिंग मत होगा? तो बताइए एक सौ तैंतालीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ तैंतालीस का, एक सौ तैंतालीस का सी किस अनुच्छेद में कहा गया? अनुच्छेद ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन एक सौ तैंतालीस का डी हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ में, अनुच्छेद एक सौ में कहा गया। इसका आंसर एक सौ तैंतालीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा एक सौ तैंतालीस का। उसके बाद देखिए क्वेश्चन एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौवालीस में कहा गया भारतीय संविधान के, के अनुच्छेद एक सौ बारह के तहत तैयार वार्षिक वित्तीय विवरण को डैश कहा जाता है। बताइए क्या कहा जाता है? एक सौ चौवालीस का आंसर एक सौ चौवालीस का सी हो जाएगा बजट। क्या जाएगा? बजट। तो कहा गया भारतीय संविधान अनुच्छेद एक सौ बारह के तहत तैयार वार्षिक वित्तीय विवरण को क्या कहा जाता है? बजट कहा जाता है। उसके बाद एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पैंतालीस में कहा गया भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों का संविधान के किस अनुसूची में उल्लेख है? बताइए एक सौ पैंतालीस का। एक सौ पैंतालीस का ए हो जाएगा प्रथम अनुसूची में, प्रथम अनुसूची में। उसके बाद एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ छियालीस प्रस्तावना पर आधारित प्रश्न, एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन। एक सौ छियालीस में कहा गया एक संरक्षित परिचयात्मक परिचयात्मक वक्त जो संविधान के मार्गदर्शन, उद्देश्य, सिद्धांत और दर्शन को निर्धारित करती है क्या कहलाती है? बताइए। एक सौ छियालीस का, एक सौ छियालीस आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका आंसर, प्रस्तावना इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस में कहा गया उन्नीस सौ तिहत्तर में केशवानंद भारती केस में इस सवाल को उठाया गया था, किस की प्रस्तावना को? बताइए। एक सौ सैंतालीस आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सैंतालीस का सी हो जाएगा, संशोधित किया जा सकता है। तो कहा गया उन्नीस सौ तिहत्तर में केशवानंद भारती केस में इस सवाल को उठाया गया था कि प्रस्तावना को क्या संशोधित किया जा सकता है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा एक सौ सैंतालीस का। एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अड़तालीस देखिए, एक सौ अड़तालीस में कहा गया, एक सौ अड़तालीस में कहा गया निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित किया गया? बताइए, बताइए एक सौ अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अड़तालीस का ए हो जाएगा, संविधान की प्रस्तावना में। किसमें कहा गया? संविधान की प्रस्तावना में कहा गया। ऑप्शन एक सौ अड़तालीस का ए हो जाएगा। उसके बाद एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनचास में कहा गया भारत द्वारा धर्मनिरपेक्षता स्वीकार किए जाने के कारण भारतीय नागरिक को निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार प्राप्त है? बताइए एक सौ उनचास का, एक सौ उनचास का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनचास का ए हो जाएगा, अपनी इच्छा अनुसार धर्म के अनुसरण का अधिकार स्वतंत्र। ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ उनचास का। देखिए डेढ़ सौ नंबर क्वेश्चन, डेढ़ सौ नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया? डेढ़ सौ में कहा गया, एक सौ पचास में कहा गया संविधान के निर्माताओं की सोच भारत संविधान के किस हिस्से में परिलक्षित होती है? बताइए। डेढ़ सौ का आंसर क्या हो जाएगा? डेढ़ सौ का सी हो जाएगा, प्रस्तावना। क्या हो जाएगा? प्रस्तावना इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे क्वेश्चन, एक सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ इक्यावन में कहा गया संविधान का कौन सा भाग इसके निर्माताओं की भावनाओं और आदर्शों को दर्शाता है? बताइए एक सौ इक्यावन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इक्यावन का ए हो जाएगा, प्रस्तावना, ऑप्शन ए इसका। उसके बाद एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ बावन में कहा गया निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से भारत के बारे में सही कथन का चयन करें। बताइए एक सौ बावन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बावन का बी हो जाएगा, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन देखिए आगे, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तिरपन में कहा गया प्रस्तावना में निहित शब्द गणराज्य का अर्थ, गणराज्य का ही अर्थ निम्न में से इंगित नहीं करता है। कौन नहीं इंगित करता है? गणराज्य का ही अर्थ निम्न में से कौन इंगित नहीं करता है? बताइए। एक सौ तिरपन का, एक सौ तिरपन का डी इसका आंसर हो जाएगा। देश के सर्वोच्च पद पर जहां राष्ट्र अध्यक्ष एवं वंशानुगत राजा होता है, ये जो है इसका गणराज्य का अर्थ निम्न में से इंगित नहीं करता है। इसका आंसर हो जाएगा एक सौ तिरपन का डी। उसके बाद एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौवन देखिए, एक सौ चौवन में कहा गया, एक सौ चौवन में कहा गया भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द गणतंत्र सूचित करता है। तो बताइए कौन करता है? भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द गणतंत्र सूचित करता है। बताइए इसका आंसर एक सौ चौवन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चौवन का सी हो जाएगा कि देश के प्रधान निर्वाचित प्रतिनिधि है। इसका आंसर एक सौ चौवन का सी हो जाएगा। एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पचपन में क्वेश्चन जो है ये किस पर आधारित है? ये आधारित है नागरिकता पर। किस पे? नागरिकता पर। देखिए क्वेश्चन एक सौ पचपन नंबर, भारतीय संविधान का भाग दो निम्नलिखित में से किसके बारे में उल्लेख करता है? बताइए एक सौ पचपन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पचपन का ये हो जाएगा नागरिकता। क्या जाएगा? नागरिकता। एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ छप्पन में कहा गया संविधान के प्रारंभ होने के बाद से किस अधिनियम से नागरिकता पाने और हव गंवाने से संबंधित प्रावधान है? किसमें है बताइए? एक सौ छप्पन का, एक सौ छप्पन का सी, नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी इसका आंसर। उसके बाद एक सौ संतावन नंबर क्वेश्चन, एक सौ संतावन देखिए, एक सौ सत्तावन में कहा गया इनमें से कौन भारत की नागरिकता प्राप्त करने की एक शर्त नहीं है? बताइए एक सौ सत्तावन का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ सत्तावन का सी हो जाएगा, संपत्ति अधिग्रहण, संपत्ति अधिग्रहण। एक सौ अंठावन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अंठावन मौलिक अधिकार पर आधारित प्रश्न, तो क्या कहा गया वो देखिए, इसमें दो ऑप्शन छुपा उसको भी बताएंगे। इनमें से कौन सा भारतीय संविधान अनुसार मौलिक अधिकार नहीं है? तो बताइए कौन मौलिक अधिकार नहीं है? तो ऑप्शन एम देखिए, संवैधानिक उपचार का अधिकार। ऑप्शन बी में देखिए कहा गया समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता का अधिकार, तो कौन इसका सही है ये बताइए। उसके बाद दो और ऑप्शन छुपा हुआ है, देखिए दो और छुपा हुआ जैसे देख सकते हैं, संभाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, डी में समानता का अधिकार। बताइए क्या इसका आंसर हो जाएगा? बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अंठावन का बताइए आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अंठावन का क्या हो जाएगा? बी इसका आंसर हो जाएगा, इसका बी हो जाएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी इसका आंसर हो जाएगा। समान न्याय एवं निःशुल्क विविध सहाय सहायता का अधिकार, तो इसमें कहा गया, इसमें इसमें एक सौ अंठावन में कहा गया इनमें से कौन सा भारतीय संविधान के अनुसार मौलिक अधिकार नहीं है? कौन नहीं है? तो समान न्याय एवं निःशुल्क विविध सहायता का अधिकार, ये ऑप्शन इसका बी जो है सही नहीं है, मौलिक अधिकार नहीं है, ऑप्शन बी। तो एक सौ अंठावन का बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनसठ में कहा गया भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को किस संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया? बताइए। एक सौ उनसठ का, एक सौ उनसठ का क्या सी हो जाएगा? बयालीसवां संशोधन, क्या जाएगा? बयालीसवां संशोधन। उसके एक सौ साठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ साठ में कहा गया निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के रूप में सूचीबद्ध नहीं किया गया? बताइए। एक सौ साठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ साठ का डी हो जाएगा, संभाषण का अधिकार। क्या जाएगा? संभाषण का अधिकार। एक सौ इकसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ इकसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ इकसठ में कहा गया निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया? बताइए एक सौ इकसठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ इकसठ का सी हो जाएगा, मौलिक अधिकार। क्या हो जाएगा? मौलिक अधिकार, ऑप्शन सी इसका आंसर। एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए एक सौ बासठ में कहा गया यदि लोगों को एक विशेष समूह को ले केरल में तेलुगु, तेलुगु, तेलुगु माध्यम के स्कूल खोलने की अनुमति नहीं दी जाती है तो इनसे किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन माना जाएगा? बताइए एक सौ बासठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ बासठ का आप इसका ऑप्शन बता रहे हैं आपको, इसका ऑप्शन देख सकते हैं क्या हो जाएगा बताइए। एक सौ बासठ का, एक सौ बासठ का डी हो जाएगा, सांस्कृतिक एवं शैक्षिक अधिकार, इसका ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिरसठ में कहा गया भारत के संविधान के किस भाग में भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार मौजूद है? बताइए। एक सौ तिरसठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ तिरसठ का डी हो जाएगा, भाग थ्री, भाग तीन में कहा गया, ऑप्शन डी इसका आंसर। एक सौ चौ, एक सौ चौसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौसठ, एक सौ चौसठ में कहा गया भारतीय संविधान के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति जिसे गिरफ्तार करके हिरासत में लिया गया कि गिरफ्तारी के स्थान से मजिस्ट्रेट की अदालत तक की यात्रा के लिए आवश्यक समय को छोड़कर उक्त गिरफ्तारी के डैश घंटों की अवधि के भीतर निकटतम मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाएगा। तो बताइए एक सौ चौंसठ का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चौंसठ का डी, चौबीस घंटे, क्या जाएगा? चौबीस घंटे। उसके बाद एक सौ पैंसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ में कहा गया संसद द्वारा निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? बताइए। एक सौ पैंसठ का, एक सौ पैंसठ का सी हो जाएगा, दो हज़ार नौ। दो हज़ार नौ में संसद और निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? दो हज़ार नौ में, तो ऑप्शन सी इसका आंसर। उसके बाद देखिए एक सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ छियासठ देखिए कहा गया भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों को पारित करने का विचार किस देश के संविधान से प्रेरित था? बताइए। एक सौ छियासठ का, एक सौ छियासठ का बताइए आंसर क्या है? एक सौ छियासठ का डी हो जाएगा, अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका इसका आंसर हो जाएगा, एक सौ छियासठ का डी। उसके बाद देखिए एक सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन, एक सौ सड़सठ, एक सौ सड़सठ में कहा गया भारत के संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार में निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार शामिल नहीं है? बताइए एक सौ सड़सठ का, एक सौ सड़सठ का, एक सौ सड़सठ का सी, संपत्ति का अधिकार, ऑप्शन सी इसका आंसर। एक सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अड़सठ में कहा गया भारतीय संविधान का भाग थ्री तीन में किस विषय से संबंधित है? बताइए एक सौ अड़सठ का, एक सौ अड़सठ का सी हो जाएगा, मौलिक अधिकार से। किससे? मौलिक अधिकार से। उसके बाद एक सौ उनहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर में कहा गया भारत में कारखानों में रोजगार प्राप्त करने के अनुमत आयु क्या है? बताइए एक सौ उनहत्तर का, एक सौ उनहत्तर का ए है चौदह वर्ष। कितना है? चौदह वर्ष। एक सौ उनहत्तर का ए आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ सत्तर में कहा गया भारतीय संविधान के निम्नलिखित किस भाग के तहत गोपनीयता के अधिकार का उल्लेख किया गया? बताइए। एक सौ सत्तर का ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा, भाग थ्री में। किसमें? भाग थ्री में। उसके बाद देखिए एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ इकहत्तर में कहा गया गोपनीयता का अधिकार भारत के संविधान के निम्नलिखित खंडों में से किसका एक अभिन्न हिस्सा है? बताइए एक सौ इकहत्तर का, एक सौ इकहत्तर का डी हो जाएगा, मौलिक का अधिकार। क्या हो जाएगा? मौलिक का अधिकार। उसके बाद देखिए एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ बहत्तर देखिए, एक सौ बहत्तर में कहा गया भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य को बच्चों, महिलाओं, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष प्रावधान प्रावधान बनाने का अधिकार देता है? तो बताइए किस किसमें? एक सौ बहत्तर का, एक सौ बहत्तर का ए हो जाएगा, भाग थ्री में, भाग तीन में। उसके बाद देखिए एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिहत्तर में कहा गया मूलभूत अधिकारों में से ज्यादातर हमारे संविधान के डैश अनुच्छेद में शामिल किए गए हैं। बताइए किसमें शामिल, किस अनुच्छेद में शामिल, संविधान किस अनुच्छेद में शामिल किए गए? एक सौ तिहत्तर का, एक सौ तिहत्तर का बी, बारह से पैंतीस, बारह से पैंतीस। उसके बाद एक सौ चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ चौहत्तर, एक सौ चौहत्तर में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय नागरिक का मूलभूत अधिकार नहीं था? बताइए एक सौ चौहत्तर का, एक सौ चौहत्तर का बी हो जाएगा, निजता का अधिकार। क्या हो जाएगा? निजता का अधिकार, ऑप्शन बी इसका आंसर। उसके बाद एक सौ पचहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पचहत्तर में कहा गया भारत के भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? बताइए कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? एक सौ पचहत्तर का आंसर एक सौ पचहत्तर का डी हो जाएगा। देश की रक्षा का अधिकार, देश की रक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार नहीं है। उसके बाद एक सौ छिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए। एक सौ छिहत्तर में कहा गया भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन से मौलिक अधिकार की गारंटी नहीं देता है? बताइए एक सौ छिहत्तर का, एक सौ छिहत्तर का डी, व्यवसाय का अधिकार। व्यवसाय का अधिकार भारतीय संविधान के निम्नलिखित में कौन सा मौलिक अधिकार गारंटी नहीं देता है? व्यवसाय का अधिकार, ऑप्शन डी इसका आंसर एक सौ एक सौ छिहत्तर का। एक सौ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ सतहत्तर, एक सौ सतहत्तर में कहा गया भारतीय न्यायिक प्रणाली में रिट हेबियस कॉर्पस का शाब्दिक अर्थ क्या है? बताइए एक सौ सतहत्तर का, एक सौ सतहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आपके बंदी प्रत्यक्षीकरण का अधिकार प्राप्त होगा। उसके बाद देखिए आगे एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, एक सौ अठहत्तर, एक सौ अठहत्तर में कहा गया, देखिए एक सौ अठहत्तर में कहा गया परमादेश, परमादेश रीट क्या होती है? परमादेश रीट क्या होती है? बताइए एक सौ अठहत्तर का, एक सौ अठहत्तर का, एक सौ अठहत्तर का बी हो जाएगा। किसी सरकारी निकाय के निकाय से उसके कर्तव्यों का पालन कराना, एक सौ अठहत्तर का बी हो जाएगा, एक सौ अठहत्तर का बी। एक सौ उनासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ उनासी, एक सौ उनासी में कहा गया उस रीट का नाम बताइए जिसके अंतर्गत अदालत किसी गिरफ्तारी का तरीका या आधार विविध और संतोषजनक न होने पर गिरफ्तार व्यक्ति को उसके सामने पेश किए जाने या मुक्ति किए जाने का आदेश देती है। बताइए एक सौ उनासी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ उनासी का, एक सौ उनासी का डी हो जाएगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन डी इसका आंसर एक सौ उनासी का डी। एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन, देखिए एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन देखिए, चार मूलभूत अधिकारों में से एक का चयन करें जो भारत के नागरिकों और विदेशियों के लिए उपलब्ध होता है। बताइए एक सौ अस्सी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ अस्सी का, एक सौ अस्सी का डी हो जाएगा। धार्मिक मामलों का प्रबंध कराने की स्वतंत्रता अनुच्छेद 26 में है, अनुच्छेद 26 में। तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ अस्सी का डी। उसके बाद एक सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ इक्यासी में कहा गया किस पर आधारित प्रश्न है? ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व पर आधारित प्रश्न है। एक सौ इक्यासी का राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का उल्लेख भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग के में किया गया? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का उल्लेख भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में किया गया? बताइए। एक सौ इक्यासी का, एक सौ इक्यासी का, एक सौ इक्यासी का ए हो जाएगा, भाग चार में, भाग चार में। उसके बाद एक सौ बिरासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ बिरासी, एक सौ बिरासी में कहा गया डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा भारतीय संविधान के किस भाग को संविधान की अनोखी विशेषता भी कहा जाता है? बताइए एक सौ बिरासी का, एक सौ बिरासी का सी हो जाएगा, राजनीति निर्देशक सिद्धांत, राजनीति निर्देशक सिद्धांत, ऑप्शन सी इसका आंसर एक सौ बिरासी का। एक सौ तिरासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ तिरासी में कहा गया भारतीय संविधान का चौथा अध्याय किससे संबंधित है? बताइए एक सौ तिरासी का, भारतीय संविधान का चौथा अध्याय किससे संबंधित है? बताइए एक सौ तिरासी का आंसर क्या हो जाए? डी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौरासी, एक सौ चौरासी में कहा गया भारत सरकार द्वारा अधिकृत निम्न में से कौन सी नीति राज्य के नीति निर्देशक तत्व को द्वारा निर्देशित नहीं है? बताइए एक सौ चौरासी का, एक सौ चौरासी का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ चौरासी का बी हो जाएगा, भवन निर्माण संबंधी उपनियमों की तैयारी, एक सौ चौरासी का बी। एक सौ पचासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ पचासी, एक सौ पचासी में कहा गया, देखिए एक सौ पचासी में कहा गया भारतीय संविधान की किस धारा के अंतर्गत राज्यों के अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा संबंधी दायित्व का उल्लेख किया गया? बताइए एक सौ पचासी के आंसर, एक सौ पचासी का ए हो जाएगा, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के निजी नीति निर्देशक तत्व, इसका आंसर हो जाएगा एक सौ पचासी का ए। उसके बाद एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ छियासी, एक सौ छियासी में कहा गया भारत के संविधान के डैश में समान नागरिक संहिता के प्रावधानों का उल्लेख किया गया। बताइए किसमें कहा गया, बताइए। एक सौ छियासी का आंसर एक सौ छियासी का बी हो जाएगा, एक सौ छियासी का बी चार, क्या जाएगा चार, इसका आंसर हो जाएगा भाग चार। तो कहा गया भारत के संविधान के डैश में समान नागरिक संहिता का प्रावधान का उल्लेख किसमें, भाग चार में है। उसके बाद देखिए एक सौ सतासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ सतासी देखिए, एक सौ सतासी में कहा गया समान सिविल संहिता का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया, बताइए। एक सौ सतासी का, एक सौ सतासी, सतासी का डी हो जाएगा चौवालीस, क्या जगह चौवालीस अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में, चौवालीस में, तो एक सौ सतासी का डी। एक सौ अठासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ अठासी में देखिए कहा गया एक सौ अठासी भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग किया गया, बताइए। एक सौ अठासी का, एक सौ अठासी का सी हो जाएगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत इसका आंसर हो जाएगा एक सौ अठासी का। एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन, एक सौ नवासी देखिए, एक सौ नवासी में कहा गया, देखिए एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन कहा गया राज्य के नीतियों के निर्देशित सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में से कथन में से कौन सच नहीं है, कौन सच नहीं है ये बताइए। एक सौ नवासी का, एक सौ नवासी का डी जो है इसका आंसर डी, ये अपने आप परिवर्तनीय होते हैं और इन्हें कार्बन कार्य करने के लिए किसी भी कानून की आवश्यकता नहीं होती है। ये डी इसका गलत है, ये सच नहीं है। उसके बाद देखिए एक सौ नब्बे नंबर क्वेश्चन, एक सौ नब्बे नंबर क्वेश्चन देखिए, मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य देखिए, मौलिक कर्तव्य पर आधारित प्रश्न देखिए, भारत की संभूता, एकता और अखंडता को बनाए रखना और उसकी रक्षा करना डैश है, तो बताइए एक सौ नब्बे का, एक सौ नब्बे का डी हो जाएगा, मौलिक कर्तव्य क्या है, मौलिक कर्तव्य। एक सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ इक्यानवे में कहा गया हमारे संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारतीय नागरिक को, नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को समाविष्ट किया गया? बताइए किस अनुच्छेद में? एक सौ इक्यानवे का, एक सौ इक्यानवे का बी, अनुच्छेद इक्यावन ए में, अनुच्छेद इक्यावन ए में। उसके बाद एक सौ बिरानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ बिरानवे, एक सौ बिरानवे में कहा गया दिसंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया? बताइए। एक सौ बिरानवे का, एक सौ बिरानवे का बी हो जाएगा ग्यारह, कितना हो जाएगा? ग्यारह। दिसंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान कितने मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया? ग्यारह का, ऑप्शन बी इसका आंसर। एक सौ तिरानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तिरानवे में कहा गया भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया? बताइए। एक सौ तिरानवे का, एक सौ तिरानवे का डी हो जाएगा ग्यारह, कितना? ग्यारह। भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया? ग्यारह, ऑप्शन डी। एक सौ चौरानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ चौरानवे में कहा गया भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य को प्रतिस्थापित किया गया? बताइए। प्रतिस्थापित किया गया, बताइए कितना मौलिक, मौलिक कर्तव्य को। एक सौ चौरानवे का आंसर बताइए, एक सौ चौरानवे का सी हो जाए ग्यारह, कितना? ग्यारह, ऑप्शन सी इसका आंसर। एक सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ पंचानवे में कहा गया भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? बताइए। एक सौ पंचानवे का, एक सौ पंचानवे का बी हो जाएगा मौलिक कर्तव्य का, किसका? मौलिक कर्तव्य का। उसके बाद एक सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन, एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे में कहा गया भारतीय संविधान के अनुसार इनमें से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? बताइए। मौलिक कर्तव्य नहीं है, बताइए। एक सौ छियानवे का, एक सौ छियानवे का डी, मानव के अवैध क्रय विक्रय और बलात् श्रम का निषेध, ये क्या है? भारतीय संविधान अनुसार इनमें से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? ऑप्शन डी इसका आंसर, मौलिक कर्तव्य ये नहीं है। और ए बी सी है, तो बताइए एक सौ संतानवे का, एक सौ संतानवे का, एक सौ संतानवे में कहा गया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है? बताइए एक सौ संतानवे का आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ संतानवे का बी हो जाएगा, अनुच्छेद इक्यावन ए में कहा गया। तो कहा गया भारतीय संविधान अनुच्छेद के अनुसार प्राकृतिक पर्यावरण सुरक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है, किसमें है? अनुच्छेद इक्यावन ए में। एक सौ अंठानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ अंठानवे, एक सौ अंठानवे में कहा गया राष्ट्रपति पर आधारित प्रश्न है, राष्ट्रपति पर आधारित प्रश्न एक सौ अंठानवे का। देखिए एक सौ अंठानवे में कहा गया भारत के राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? बताइए। राष्ट्रपति के बारे में चार ऑप्शन में कौन सत्य नहीं है बताइए। एक अंठानवे, एक सौ अंठानवे का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। एक सौ अंठानवे का डी हो जाएगा। वह राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा नहीं कर सकता है। ये क्या है? ये सत्य नहीं है, ये सत्य नहीं है। ऑप्शन डी जो है ये सत्य नहीं है। कहा गया वह राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा नहीं कर सकता है, ये क्या है? ये सत्य नहीं है, ये क्या है? गलत है। तो इसमें कहा गया निम्नलिखित में कौन सत्य नहीं है, तो ऑप्शन डी सत्य नहीं है। एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ निन्यानवे में कहा गया भारतीय संघ की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? बताइए। एक सौ निन्यानवे का, एक सौ निन्यानवे का बी हो जाएगा, राष्ट्रपति। कौन होता है? भारतीय संघ कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। उसके बाद देखिए दो सौ नंबर क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन दो सौ नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रपति किस समुदाय के दो सदस्यों को लोकसभा में नामांकित कर सकता है? बताइए दो सौ का आंसर क्या हो जाएगा? दो सौ का ए हो जाएगा, एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन हो जाएगा। तो कहा गया राष्ट्रपति किस समुदाय के दो सदस्य को लोकसभा में नामांकित कर सकता है? किसे कर सकता है? ऑप्शन ए एंग्लो इंडियन को, ऑप्शन ए इसका दो सौ का। उसके बाद चलिए खत्म क्वेश्चन। जैसे कि आप लोग लाइक जरूर करिए, लाइक आप करना ना भूलिए, क्योंकि क्वेश्चन जो आपको अगर लाइक करिएगा तो मोटिवेट कीजिए, इसलिए आप लाइक करना ना भूलिए और शेयर जरूर करिए।